नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो फ्रेंड्स, आप सब जैसे कि जानते हैं, हमारा इस घटना चक्र की किताब से, जो कि bihar daroga के लिए स्पेशली घटना चक्र निकाला है, इस बुक से हमारा वन टॉपिक Strategy वीडियो आता है, जिसमें हमने सेट नंबर 11 तक कंप्लीट करवा दिया है। सभी का नीचे आपको लिंक देखने मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डायरेक्टली वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। आज का जो वीडियो होगा वो होगा हमारा सेट नंबर बारह वन टॉपिक Strategy से घटना चक्र की किताब से, जो कि bihar daroga स्पेशल है, ठीक है। और ये जो आज का हमारा वीडियो होगा ये होगा Modern History के ऊपर। तो इसमें हम इंपॉर्टेंट क्रांतिकारी संगठन वगैरह और जितने भी गवर्नर जनरल उस टाइम थे तो उनसे रिलेटेड हम कुछ कुछ टॉपिक्स देखेंगे। तो आप सब हमारे साथ आखिरी तक बने रहें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये आज का टॉपिक है। चलिए, तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं विदेश में भारतीय क्रांतिकारी संगठन कुछ जो थे ना, उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, पहले हम उसके बारे में देख लेंगे। देखिए, तो इंडिया हाउस की स्थापना कब हुई थी? तो ये देखिए 1904 में हुई थी। हुई कहाँ पे थी? लंदन में। किसने करा था? श्यामाजी कृष्ण वर्मा ने करा था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई है, ये बीपीएससी में पूछा गया हुआ क्वेश्चन है, तो आप सब ध्यान में रखें। इंडिया हाउस 1904 में इसकी स्थापना हुई थी लंदन में, श्यामाजी कृष्ण वर्मा के वजह द्वारा, ठीक है। अभिनव भारत ये 1904 में इसकी स्थापना करी गई थी, ये भी लंदन में ही हुआ था। और बी डी सावरकर यानी विनोद दास सावरकर द्वारा इसका स्थापना करा गया था। इसके संस्थापक अभिनव भारत के बी डी सावरकर जी थे। 1904 में ये भी हुआ था इंडियन हाउस के जैसे, ठीक है, ये भी लंदन में ही हुआ था। अब देखिए इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ये जो है 1907 में, ये तीन साल के बाद इसकी स्थापना हुई थी और ये अमेरिका में स्थापना हुई थी, ठीक है। तो विदेशों में यहाँ जितने भी भारतीय क्रांतिकारी संगठन जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है विदेशों में जो स्थापित किए गए, तो उससे रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन हैं। तारकनाथ दास द्वारा ये करा गया था 1907 में अमेरिका में, ठीक है। इंडियन इंडिपेंडेंस व लीग ये काबुल में, ठीक है, काबुल किधर, इधर अफगानिस्तान वाला, ठीक है ना। तो यहाँ राजा महेंद्र प्रताप द्वारा इसकी स्थापना करी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट जो अगला हमारा है गवर्नमेंट 1915, इसका ना ही कहाँ पे स्थापना हुआ ये नोन है और ना ही इसका संस्थापक नोन है, तो ये दोनों को ब्लैंक छोड़ दिया गया, ठीक है। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ये देखिए, इसकी जो इस लीग की स्थापना हुई थी 1942 में ये हुआ था, टोक्यो में सो किया गया था और रास बिहारी बोस के द्वारा ये किया गया था। ये काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है, ठीक है। तो इंडियन इंडिपेंडेंस लीग 1942 में टोक्यो रास बिहारी बोस द्वारा। और गवर्नमेंट इसकी स्थापना कब हुई थी, ये एक संस्था है, इसकी स्थापना हुई थी कब इस संगठन की, तो 1915 में, ध्यान रखें इस बात का। चलिए यहाँ से हमारे अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स स्टार्ट होते हैं। लॉर्ड एलनबरो के काल में देखिए 1843 में एक्ट 5 ने गुलामी यानी दासता को गैरकानूनी बना दिया था, ठीक है। पहले जो है नाइन एटीन फोर्टी थ्री से पहले गुलामी यानी दासता जो था वो लीगल हुआ करता था, ठीक है, ये लीगल हुआ करता था, जो कि लॉर्ड एलनबरो इसके शासनकाल में फिर एक्ट 5 लागू करके फिर इसको ख़त्म कर दिया गया। केशव चंद्र सेन ने देखिए 1872 ईस्वी के नेटिव मैरिज एक्ट को जो है ना पारित करने में महत्वपूर्ण काफ़ी भूमिका निभाई थी केशव चंद्र सेन के द्वारा। इनके प्रयासों के द्वारा ये नेटिव मैरिज एक्ट को पासित, पारित किया गया था, जिसके द्वारा ये मैरिज एक्ट ख़त्म किया गया था, ठीक है। नेटिव मैरिज एक्ट में देखिए क्या होता था कि इसमें लड़कियों के लिए विवाह की न्यूनतम आयु क्या थी, चौदह वर्ष पहले हुआ करती थी तथा सॉरी चौदह वर्ष करी गई और फिर लड़कों की जो न्यूनतम आयु अठारह वर्ष निर्धारित की गई, ठीक है। इसे ब्रह्म विवाह अधिनियम भी कहा जाता है, ठीक है। ध्यान रखें, ये एक पॉइंट है जो कि आप बिल्कुल ध्यान में रखें। ब्रह्म विवाह अधिनियम ये आ सकता है ये वर्ड, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ये अधिनियम जो है ये क्या था, तो ये जो है नेटिव मैरिज एक्ट ही था, जिसको ब्रह्म विवाह अधिनियम भी कहा जाता था। इस जो कि पहले जो है लड़कियों की न्यूनतम आयु कुछ इसमें निर्धारित थी नहीं, ठीक है। मतलब जन्म ली लड़की और दो तीन साल की है उसका विवाह कर दिया गया, पाँच साल की लड़की उसका विवाह कर दिया गया। तो ये जो है ये नेटिव मैरिज एक्ट के द्वारा ये कानूनी लाएगा कि मिनिमम फोर्टीन ईयर्स की जब लड़कियाँ हो जाएंगी आप उसकी तभी विवाह कर सकते हैं, और लड़के कम से कम अट्ठारह वर्ष के, ठीक है। यही था ये मैरिज एक्ट। शारदा अधिनियम के द्वारा देखिए लड़कियों के विवाह की न्यूनतम सीमा जो है चौदह वर्ष एवं लड़कों की अट्ठारह वर्ष निर्धारित की गई, ठीक है। इसको और आगे बढ़ाया गया है, फिर इसको शारदा एक्ट अधिनियम के द्वारा इसको और सशक्त बनाया गया और इसमें फिर लड़कियों का विवाह का एज जो है फोर्टीन ईयर्स और लड़कों का एटीन ईयर्स स्थापित कर दिया गया। अब देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना ये एक रूसी महिला के द्वारा किया गया था। कौन थी वो? तो मैडम एच पी ब्लावत्स्की थी और अमेरिका के ये सैनिक अधिकारी थे कर्नल अल्कॉट। इन दोनों ने मिल के विलियम क्वान जॉर्ज एवं अन्य इनके द्वारा अठारह सौ पचहत्तर में न्यूयॉर्क में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना करी गई थी। रूसी महिला मैडम एच पी ब्लावत्स्की, अमेरिकी सैनिक अधिकारी थे कर्नल अल्कॉट और विलियम क्वान जज थे ये, और अन्य भी और कुछ लोग थे दो चार पाँच जिनके द्वारा अठारह सौ पचहत्तर में अमेरिका में न्यूयॉर्क में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना करी गई थी। देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक ने अठारह सौ बिरासी में मद्रास के पास अडयार में, ठीक है, अडयार नामक स्थान है, वहां पर सोसाइटी का मुख्यालय स्थापित किया। किसका? थियोसोफिकल सोसाइटी का, ठीक है। जिसके बाद इसका अंतर्राष्ट्रीय ये कार्यालय बना, ठीक है, अडियार जो है। रनाडे के शिष्य गोपाल कृष्ण गोखले ने ईयर 905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करी थी। रनाडे यानी कि रनाडे जो थे उनके शिष्य थे गोपाल कृष्ण गोखले जी, ठीक है। तो इनके द्वारा 1905 में जो है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करी गई थी, ध्यान रखें इस बात का। गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के 21वें अधिवेशन जो साल 1905 में बनारस में हुआ था उसकी अध्यक्षता भी की थी। तो 21वें अध्यक्ष आप इसके बोल सकते हैं, इस अधिवेशन के अध्यक्ष, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले कांग्रेस के इक्कीसवें अधिवेशन के अध्यक्ष थे। गो, गोपाल कृष्ण गोखले जो है ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु भी थे, ठीक है। पूछा जाता है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, तो यही थे जी के गोखले यानी गोपाल कृष्ण गोखले जी, ठीक है। प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत हेस्टिंग्स ने सबसे पहले 1972 में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के आदेशानुसार बंगाल में द्वैध शासन की समाप्ति की घोषणा की थी और इसकी और सरकारी खजाने का स्थानांतरण मुर्शिदाबाद से कलकत्ता कर दिया था। किसने? तो ये करा था हेस्टिंग्स ने, ठीक है। तो जनरल हेस्टिंग्स के द्वारा प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत हेस्टिंग ने उन्नीस सत्रह सौ बहत्तर में, है ना, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा ये आदेश दिया गया कि देखिए भाई बंगाल में जो है अब हमारा जो अंग्रेजी खजाना है, जो हम सारा रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं, जो वहाँ पे हम इकट्ठा रखते हैं बंगाल में, वो सेफ नहीं है, ठीक है। बंगाल द्वैत शासन के वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा उपद्रव मच रहा था, जिसके वजह से क्या किया है, खजाने का स्थानांतरण किया गया, मुर्शिदाबाद से ये कलकत्ता लाया गया। I am sorry, Murshidabad में ये सेफ नहीं है तो उसको कलकत्ता जो है शिफ्ट करना है, ठीक है। तो ये कलकत्ता शिफ्ट किया गया मुर्शिदाबाद से, ठीक है। मैंने कलकत्ता बोल दिया था, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट को बढ़ते हैं। वॉरेन हेस्टिंग्स को सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया था। किसको? वॉरेन हेस्टिंग्स को। कब? सत्रह सौ चौहत्तर में बंगाल का फर्स्ट, पहला गवर्नर जनरल इसको नियुक्त किया गया। 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल गवर्नर जनरल को जो है भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया, ठीक है। 1833 का ये चार्टर एक्ट आया था, उसके द्वारा इसको बना दिया गया। अब देखिए 1833 में लॉर्ड विलियम बेंटिक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया। किसको? लॉर्ड विलियम बेंटिक को 1833 में भारत का प्रथम गवर्नर जनरल इसको बना दिया गया। 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय Bengal governor general Lord Warren Hastings सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी ईस्वी में ये थे। जब 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी तो उसमें बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग, है ना। अब देखिए सुरक्षा प्रकोष्ठ, है ना, यानी कि सेफ्टी वॉल्व या घेरे की नीति, ये वॉरेन हेस्टिंग तथा वेलेजली से संबंधित ये बातें हैं, ठीक है। सेफ्टी वॉल्व क्या थी, तो उससे रिलेटेड जो है हमने History में टॉपिक्स पढ़ाए हुए हैं, आप जाकर हमारे वीडियोस डेफिनेटली देख सकते हैं। भारत में देखिए न्यायिक संगठन की स्थापना जो है लॉर्ड कार्नवालिस ने की थी। किसने? तो लॉर्ड कार्नवालिस ने जो है भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना की थी। कार्नवालिस ने कानून की विशिष्टता का नियम जो इससे पहले नहीं था भारत में, इसी ने लागू किया था। किसने? कार्नवालिस ने, लॉर्ड कार्नवालिस ने, ठीक है। कानून की विशिष्टता का नियम इससे पहले भारत में नहीं हुआ करता था, इसी ने लागू किया था पहली बार। कार्नवालिस को भारतीय नागरिक सेवा का जनक भी कहा जाता है। किसको? लॉर्ड कार्नवालिस को। भारतीय नागरिक सेवा यानी कि आप बोल सकते हो सिविल सर्विसेज, ठीक है। लॉर्ड कार्नवालिस ने अपने न्यायिक सुधारों को सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी तक अंतिम रूप देकर यह कार्नवालिस संहिता के रूप में प्रस्तुत किया, ठीक है। लॉर्ड कार्नवालिस ने अपने न्यायिक सुधारों को सत्रह सौ तिहत्तर तक फाइनल टच बिल्कुल दे दिया और फिर इसको कार्नवालिस संहिता के रूप में इसको जाना जाने लगा। अब देखिए कलकत्ता से मुर्शिदाबाद, ढाका तथा पटना में चार प्रांतीय न्यायालयों की स्थापना करी गई थी, ठीक है। और यह सुधार प्रसिद्ध सिद्धांत शक्तियों के पृथक्करण पर यह आधारित थी, ठीक है। ये जो सुधार हुई थी मतलब न्यायालयों की स्थापना कलकत्ता, मुर्शिदाबाद, ढाका और पटना में, तो ये क्या था, शक्तियों के पृथक्कीकरण पर आधारित थी, ये इसी सिद्धांत पर आधारित थी। लॉर्ड कार्नवालिस सत्रह सौ छियासी सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी एवं 30 जुलाई 1805 से 5 अक्टूबर 1805 तक बंगाला गवर्नर जनरल ये बना रहा लॉर्ड कार्नवालिस, ठीक है। अब देखिए लॉर्ड कार्नवालिस की मृत्यु जो है 5 अक्टूबर 1805 को गाजीपुर उत्तर प्रदेश में हो गई थी और यहीं पर इसकी कब्र भी स्थित है। ये इकलौता ऐसा मतलब जो गवर्नर जनरल है जिसकी कब्र जो है इंडिया में है, गाजीपुर में है ये। लॉर्ड कॉर्नवालिस की मृत्यु सबसे पहले तो समझ लीजिए सेकेंड टर्म में ये आया था, उस टाइम इसकी मृत्यु हुई थी। कब? तो 5 अक्टूबर 1805 में, और गाजीपुर में इसकी कब्र भी वहाँ पे स्थित है। बसीन की संधि या बेसिन की संधि आप जो भी बोल लें, ये दिसंबर 1802 ईस्वी में पेशवा बाजीराव सेकंड और अंग्रेजों के बीच ये हुई थी बेसिन की संधि, ठीक है। और लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार पेशवा बाजीराव सेकंड बना था, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखें। लॉर्ड वेलेजली द्वारा विशिष्ट रूप से परिवर्तित जो सहायक संधि को स्वीकार करने वाला राज्य थे उनमें हैदराबाद सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ ईस्वी में ये बना, उसके बाद मैसूर बना सत्रह सौ निन्यानवे में, फिर तंजौर अक्टूबर सत्रह सौ निन्यानवे, अवध नवंबर अठारह सौ एक में, पेशवा जो है ये अठारह सौ दो में इन्होंने इसकी दास्ता स्वीकार करी, ठीक है। और उसके बाद बरार के भोंसले इन्होंने दिसंबर अठारह सौ तीन में दास्ता स्वीकार करी। सिंधिया ने फरवरी अठारह सौ चार में दो जोधपुर, जयपुर, मेछेरी, बूंदी तथा भरतपुर इन्होंने भी उसके बाद सब ने जो है सहायक संधि यानी एक तरीके से बोल सकते हैं अंग्रेजों की दास्ता इन्होंने स्वीकार कर ली। सहायक संधि क्या थी? सहायक संधि का मतलब ये था कि भाई आप लोग जो है अपने सेना को बर्खास्त कर दो, ठीक है, हमारी अंग्रेजी सेना जो है आपकी सिक्योरिटी पूरी करेगी, ये अंग्रेजों का वक्तव्य था, और हम जो आपकी पूरी सिक्योरिटी करेंगे उसके एवज में जो है आप हमको सालाना एक अमाउंट फिक्स किया जाता था जो कि आप हमको security money as a security money आप हमको देंगे। यही है सहायक संधि। मतलब किसी भी राजे रजवाड़ों को अपना सैन्य टुकड़ी रखने का इजाजत नहीं था इसके तहत, साफ साफ बात है। अब देखिए आंग्ला नेपाल युद्ध 1814 से 16 ईस्वी लॉर्ड हेस्टिंग के गवर्नर जनरल काल में 1813 से 23 ईस्वी में हुआ था, जो कि संगोली की संधि से समाप्त इसको किया गया था, आंग्ला नेपाल युद्ध, ठीक है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कैप्टन स्लीमैन को ठगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त किया था, ठीक है। ठगी प्रथा को रोकने के लिए लॉर्ड विलियम बेंटिक ने काफ़ी इंपॉर्टेंट कदम उठाए थे और इसी कदम में एक महत्वपूर्ण कदम था कैप्टन स्लीमैन की नियुक्ति करना, ठगी ठगों को विरुद्ध ठगी ठगों को रोकने के लिए इनको कर, इनके द्वारा कार्रवाई करने के लिए तो कैप्टन स्लीमैन की नियुक्ति की लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। सत्रह सौ नवासी ईस्वी घोषणा द्वारा बंगाल में देखो दास्ता का निर्यात बंद कर दिया गया, ठीक है, दासों का निर्यात, ठीक है। दासों का निर्यात का मतलब क्या है? देखिए पहले था क्या कि यहाँ से इंडिया से अफ्रीका वगैरह से जो है ना वहाँ के जो गरीब लोग होते थे उनका निर्यात किया जाता था, किस लिए? मजदूरी करने के लिए, दास्ता के लिए, ठीक है। तो यहाँ से इनको जहाज़ों में भर के फिर इटली वगैरह ले आया जाता था, जहाँ पे खेती होती थी अफीम की, नील की, वैसे खेतों में ले आके इनसे जबरन मजदूरी करवाई जाती थी, ठीक है। कुछ मिनिमम वेजेस देके, दो वक्त का खाना देके इनसे ज़बरदस्ती मजदूरी करवाई जाती थी। तो यही है दास्ता का नियम, तो यही मतलब एक्सपोर्ट किया जाता था बेसिकली यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से दासों का एक्सपोर्ट किया जाता था बाहर, वो यहाँ से लेके जाते थे और वहाँ पे उनसे काम करवाते थे। तो सत्रह सौ नवासी में फिर क्या हुआ, घोषणा किया गया बंगाल सरकार द्वारा कि दासों का निर्यात अब बंद करना होगा, ये गैर कानूनी है, ठीक है। फिर देखिए यहाँ पे हुआ अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में पूरे ब्रिटिश भारत में दासता को अवैध घोषित कर दिया गया। पूरे ब्रिटिश इंडिया की बात हो रही है, ठीक है, ब्रिटिशों का जहाँ जहाँ राज था वहाँ की बात नहीं हो रही है, सिर्फ ब्रिटिश इंडिया की बात हो रही है। यहाँ पे दासता को अवैध घोषित कर दिया गया 1843 में। ये क्वेश्चन आ सकता है, आया हुआ है बीपीएससी में, आप लोग ध्यान रखें कि भारत में दासता को अवैध कब घोषित किया गया, तो अठारह सौ तैंतालीस में, ठीक है, ध्यान रखें इस बात का। चलिए नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखिए भारतीय दंड संहिता की स्थापना, ये यानी इंडियन पीनल कोड, इसका जो है अठारह सौ इकसठ ईस्वी में लॉर्ड कैनिंग के समय में इसकी स्थापना हुई थी। और आउट्रम की रिपोर्ट को ही फरवरी अठारह सौ छप्पन में अवैध अधिग्रहण का अधिकार बनाया गया था, ठीक है। अब देखिए लॉर्ड डलहौजी जो अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन ईस्वी ने इसने अवध के नवाब वाजिद अली शाह पर जो है ना कुशासन का आरोप लगाकर तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को अंग्र, उसका जो अंग्रेजी राज्य में विलय कर लिया था। किसका, तो अवध को जो है अंग्रेजी राज्य में इसने विलय कर लिया लॉर्ड डलहौजी ने। क्या आरोप लगाया, तो कुशासन का आरोप लगाया। यही कुशासन का आरोप लगा के इसने झांसी को भी अपने अंडर में किया था, ठीक है। सतारा, पंजाब, ये सारे जो है कुशासन का आरोप लगा के इसने अपने अंडर में करा था लॉर्ड डलहौजी ने। जैसे हड़प नीति तो इसके आप जानते ही हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था हड़प नीति, ठीक है। तो उसी के तहत ये सारी कार्रवाई इसके द्वारा करी गई थी। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा सेट नंबर ट्वेल्व। उम्मीद करता हूँ ये सेट आप लोगों को काफ़ी पसंद आया हो। सेट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें, और अब तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया वीडियो को सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.